Hello friends, welcome back Mk KNOWLEDGE GROUP में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम पंचायती राज व्यवस्था के महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को हल करेंगे। इस अभ्यास टेस्ट में हम देखेंगे कि पंचायती राज से कितने महत्वपूर्ण क्वेश्चन अभी तक Cg VYAPAM और प्रीवियस ईयर्स के जितने भी एग्जाम हुए हैं उन सभी एग्जामों में पूछा गया है और संभावित एग्जाम में पूछे जाने की पूरी संभावनाएँ बन रही हैं। ऐसी क्वेश्चनों का हम अभ्यास करेंगे आज। तो आप वीडियो का टॉप 50 क्वेश्चन हमने संग्रह करके आपके समक्ष प्रस्तुत हुए हैं जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। और इस टेस्ट को यदि आपने लगभग 40 प्लस यदि हल कर लिया तो निश्चित रूप से आपकी तैयारी अच्छी मानी जाएगी। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। पंचायती राज व्यवस्था के 50 क्वेश्चन महत्वपूर्ण हैं जो अब तक आए हुए हैं और आने वाले हैं। इस प्रकार के क्वेश्चन सम्मिलित किए गए हैं। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। व्यू तो आता ही नहीं है, पर चले हम अपना काम करते रहें, आप लोग पूरा वीडियो देखिएगा, ठीक है। पहला हमारा क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के किस भाग में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान है। यह क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि भारतीय संविधान के किस भाग में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान है, तो इसका राइट ऑप्शन डी नंबर होगा। भाग 9 में ऐसा वर्णन किया गया है कि हमारे जो देश है उसमें पंचायती राज का गठन किया जाएगा, तो भाग 9 ऐसा वर्णित करता है, भाग 9 में उल्लेख है, तो इस प्रकार से ऑप्शन आपको डी लगाना होगा जो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस भाग में नगर पालिकाओं से संबंधित प्रावधान है? तो नगर पालिकाओं का जो प्रावधान है वह भाग 9 के क में है। इस प्रकार से ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा कि भाग 9 के क में जो नगर पालिकाओं के संबंधित प्रावधान भी किए गए हैं और भाग 9 में पंचायती राज के बारे में भी बताया गया है। तो इस प्रकार से याद रखेंगे, यदि 9 क आता है तो वह नगर पालिकाओं से संबंधित है, यदि केवल 9 आता है, भाग 9 आता है तो पंचायती राज से संबंधित है, ऐसा भाग में बताया गया है। नेक्स्ट हम चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, संविधान के किस भाग में ग्राम पंचायतों की स्थापना की बात की गई है? तो संविधान के किस भाग में ग्राम पंचायतों की स्थापना की बात की गई है? तो सर्वप्रथम भाग 9 में किया गया है, उसके उपरांत यदि 9 नहीं दिया है तो भाग 4 के नीति निर्देशक तत्वों में ऐसी बात कही गई है कि यदि अनुच्छेद 40 में कहा गया है कि ग्राम पंचायत का गठन करेगा सरकार, राज्य सरकार क्या करेगा, ग्राम पंचायत का गठन करेगा। अनुच्छेद 40 में ऐसा वर्णन है जो कि भाग 4 के अंतर्गत आता है, नीति निर्देशक तत्वों में जिसको हम बात करते हैं, उसमें ग्राम पंचायतों की स्थापना की बात कही गई है कि राज्य सरकार यथोचित समय आने पर जो ग्राम पंचायत के संबंधित जितने भी प्रावधान हैं उन सभी प्रावधानों को लागू कर सकता है। तो 9 के अतिरिक्त भाग 4 में भी ऐसा प्रावधान आपको देखने को मिलता है। इस प्रकार से ऑप्शन भी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेद में से कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायतों को संगठित करने का निर्देश देता है?
ठीक है, तो इसका राइट आंसर हमको बताना है कि भारतीय संविधान के 40 अनुच्छेद में, यानी अनुच्छेद क्या होता है 40 में राज्य सरकारों को ग्राम पंचायतों के संगठित करने का निर्देश देता है, ऐसा अनुच्छेद 40 में बताया गया है, जो कि भाग चार के नीति निर्देशक तत्वों के अनुच्छेद 40 में ऐसा वर्णन है, जो महात्मा गांधी के सिद्धांतों का अनुपालन करते हुए ग्राम पंचायतों के गठन की बात कही गई है। नेक्स्ट हम बात करते हैं संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में निम्नलिखित में से क्या सम्मिलित है। तो संविधान की ग्यारहवीं जो अनुसूची है वह पंचायतों के कार्यक्रम से संबंधित है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी पंचायतों के बारे में ही बताया गया है ग्यारहवीं अनुसूची। पंचायती राज प्रणाली राज्य प्रदान करता है, पंचायती राज प्रदान करता है, क्या प्रदान करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सिक्स का। पंचायती राज प्रणाली किस पर आधारित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सत्ता के विकेंद्रीकरण पर। इसका ऑप्शन बी नंबर राइट होगा कि बी इसका यह उल्लेख करता है कि पंचायती राज लागू करने का यह आधार था कि सत्ता का विकेंद्रीकरण हो, जितना ज़्यादा हो सके सत्ता का क्या हो, विकेंद्रीकरण हो, यानी छोटे-छोटे स्तर पर सभी को पावर मिले ताकि सभी के माध्यम से सत्ता को सही से संचालित किया जा सके। तो सत्ता का विकेंद्रीकरण का जो सिद्धांत है उसी पर यह पंचायती राज प्रणाली का सिद्धांत आधारित है, जो कई बार एग्जामों में पूछा गया है। नेक्स्ट, पंचायती राज जो है प्रदान करता है, क्या प्रदान करता है? पंचायती राज प्रदान करता है ग्रामवासियों में शक्ति का विकेंद्रीकरण, जैसा कि पहले हमने बताया, इसका ऑप्शन सी नंबर राइट होगा। यानी कि पंचायती राज जो है वह लोगों के बीच ग्रामवासियों में शक्ति का विकेंद्रीकरण करता है, यानी शक्तियों का बंटवारा करता है, सबको थोड़ी थोड़ी शक्ति दी जाती है, जिसके माध्यम से शक्ति का केंद्रीकरण नहीं हो पाता है या कोई तानाशाह नहीं बन पाता है। क्योंकि ग्रामवासियों को शक्ति का विकेंद्रीकरण के माध्यम से सभी कार्यों को यदि कराया जाता है तो एक व्यवस्थित या सुव्यवस्थित या सुशासन की व्यवस्था हम कर सकते हैं, जो यह एक अच्छा माध्यम हो सकता है। और इसी सिद्धांत पर ग्रामवासियों का जो है पंचायती राज लक्ष्य निर्धारित किया गया है। यह क्वेश्चन भी पूछा गया था कि पंचायती राज का प्रधान लक्ष्य क्या है? कृषि उत्पादन को बढ़ावा देना, रोजगार को सृजित करना, जनता को राजनीतिक रूप से जागृत करना, जनता को विकासमूलक प्रशासन में भागीदारी योग्य बनाना। इसका ऑप्शन डी राइट आंसर होगा कि पंचायती राज का मुख्य उद्देश्य यह था कि जनता को विकासमूलक प्रशासन में उसकी भी भागीदारी योग्य होना, यानी उसकी भी भागीदारी होना चाहिए, जनता का भी भागीदार होना चाहिए, तभी हमारा शासन अच्छे से चल पाएगा। यह पंचायती राज का मुख्य उद्देश्य रहा है। इसका ऑप्शन डी नंबर होगा। पंचायती राज का मुख्य उद्देश्य का इसका राइट आंसर डी नंबर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन का संबंध किससे है, आपको बताना है। तो तिहत्तरवां जो संवैधानिक संशोधन हुआ था वह किससे हुआ था? तो वह पंचायती राज से संबंधित संशोधन था। इसका राइट ऑप्शन सी नंबर होगा, पंचायती राज से संबंधित है। नेक्स्ट है तिहत्तरवें संविधान संशोधन संबंधित है, तो इसका ऑप्शन भी सी नंबर होगा, यानी पंचायती राज प्रणाली से संबंधित है। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी नंबर। तिहत्तरवां जो संविधान संशोधन था किसके लिए हुआ था? जो पंचायती राज प्रणाली के कारण ही हुआ था। नेक्स्ट है, भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई थी? इसका राइट आंसर आपको बताना है। इसका राइट आंसर होगा सी नंबर, यानी कि नीति निर्देशक सिद्धांत का जो है उन्हीं में भारत के पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था किया गया है। तो अनुच्छेद 40 जो है पंचायती राज का वर्णन करता है, आप लोग याद रखेंगे, जो नीति निर्देशक सिद्धांत में आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट है, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया? इसका ऑप्शन सी नंबर होगा, यानी कि तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन जब हुआ था उस समय ही पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था। ऑप्शन इसका सी नंबर होगा, यानी कि संवैधानिक दर्जा कब प्राप्त हुआ? तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन के दौरान ही प्राप्त हुआ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? तो इसका ऑप्शन सी नंबर होगा, ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया था। इसका ऑप्शन क्या होगा? सी होगा। कब जोड़ा गया था? तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में जोड़ा गया ग्यारहवीं अनुसूची। नेक्स्ट है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज संस्थाओं को कितने कार्य सौंपे गए हैं? कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका ऑप्शन डी नंबर राइट होगा, यानी उनतीस कार्य सौंपे गए हैं, जबकि नगर पालिका में अठारह कार्य सौंपे गए हैं। ठीक है, तो पंचायती राज संस्थाओं में कितने कार्य सौंपे गए हैं या पंचायती यानी जो सरपंच के द्वारा है, जो ग्रामीण क्षेत्र में महत्वपूर्ण कार्य करते हैं, उनमें कितने कार्य को सौंपा गया है? तो इसका राइट ऑप्शन डी नंबर होगा, यानी उनतीस कार्य को सौंपा गया है। नेक्स्ट है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुसार पंचायती राज संस्थाओं में अध्यक्ष के कम से कम कितने पद महिलाओं के लिए आरक्षित किए गए हैं? तो इसका ऑप्शन ए नंबर होगा, एक तिहाई। एक तिहाई सदस्य जो हैं वह पद महिलाओं के लिए आरक्षित किए गए हैं, ऐसा पंचायती राज संस्थाओं में है, जो कि अध्यक्ष के कम से कम कितने पद महिलाओं के आरक्षित किए हैं, तो इसका ऑप्शन एक तिहाई होगा। इसका राइट आंसर ए नंबर होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन के प्रावधानों को समाज के किस वर्ग को सत्ता हस्तांतरण की दृष्टि से ऐतिहासिक कदम माना जाता है? तो इसका ऑप्शन आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं। तो जो तिहत्तरवें संविधान संशोधन के प्रावधानों को समाज के किस वर्ग को सत्ता हस्तांतरण की दृष्टि से ऐतिहासिक माना जाता है, तो इसका राइट आंसर डी नंबर होगा कि महिलाओं को। इसमें आपको महिलाओं को ज़्यादा भागीदारी दिया गया है। जैसे आप कह सकते हैं कि महिलाओं के लिए जो आरक्षित सीटें हैं वह 50 परसेंट हैं। तो इस प्रकार से यह कहा जा सकता है कि तिहत्तरवें जो संविधान संशोधन अधिनियम जो प्रावधान हुआ था वह समाज के महिला वर्ग को सत्ता हस्तांतरण की दृष्टि से ऐतिहासिक कदम माना जाता है। तो इस प्रकार से आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन की विशेषता नहीं है, तो बताना है कि इसमें से कौन सी विशेषता नहीं है, तो इसका राइट ऑप्शन डी नंबर होगा। महिलाओं के लिए दो तिहाई आरक्षण की यह क्या है, विशेषता नहीं है। महिलाओं के लिए fifty percent one by two आरक्षण देता है, यह संविधान में बताया गया है। चूँकि ग्राम सभा होगा, प्रत्यक्ष निर्वाचन भी राइट है और पंचायती संस्थाओं को एक संवैधानिक दर्जा भी दिया गया है। संवैधानिक दर्जा का मतलब यह होता है कि उसको स्पष्ट रूप से संविधान में उल्लेख करना और नियमों और जो भी कानून हैं उसे संविधान संशोधन के माध्यम से ही परिवर्तित किया जा सकता है और संविधान में उसका लिखित प्रमाण महत्वपूर्ण रूप से और संविधान संसद द्वारा पारित नियम और कानून के माध्यम से वह बना हो, उसे हम संवैधानिक कह सकते हैं। तो पंचायती राज संस्थाओं को भी संवैधानिक दर्जा प्राप्त है और महिलाओं के लिए वन बाई टू आरक्षण है, इसलिए यहाँ पर दो तिहाई है, इसलिए ऑप्शन की विशेषता में नहीं आएगा, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, तो इस प्रकार से आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा पंचायती राज संस्थाओं के लिए किस तरह के चुनाव का प्रावधान किया गया है? तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा पंचायती राज संस्थाओं के लिए किस तरह के चुनाव का प्रावधान किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रत्यक्ष गुप्त मतदान। इस प्रकार से दोनों तरह के हैं, तो इसका राइट आंसर ए नंबर होगा, यानी कि प्रत्यक्ष गुप्त मतदान के द्वारा जो है संविधान संशोधन पंचायती राज संस्थाओं को प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है, भारत के भारत में किसके चुनाव में आरक्षित स्थानों की चक्रानुक्रम से भरे जाने का प्रावधान किया गया है? तो भारत में किसके चुनाव में आरक्षित स्थानों की चक्रा अनुक्रम में भरे जाने का प्रावधान है? तो इसका ऑप्शन डी नंबर होगा, पंचायती राज संस्थाओं। ठीक है, पंचायती राज संस्थाओं में ही ऐसा प्रावधान किया गया है कि जो भी आरक्षित हैं उनको किसके माध्यम से भरा जाएगा? तो चक्रा अनुक्रम से भरा जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, पंचायती राज्य के विघटन के उपरांत निम्न में से कौन सी समय अवधि नए चुनाव कराने हेतु सही है? तो इसका ऑप्शन आपका हो जाएगा छः माह के अंदर ही, यानी कि सी नंबर इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, छः माह के अंदर होना चाहिए। ठीक है, किंतु एक वर्ष के अंदर इसका राइट आंसर होगा छः माह के अंदर ही। नेक्स्ट हम बात करते हैं पंचायती राज संस्थाओं के निर्वाचन के लिए उत्तरदायी है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंचायती राज संस्थाओं के निर्वाचन के लिए उत्तरदायी है बी नंबर, यानी कि राज्य निर्वाचन आयोग। राज्य निर्वाचन आयोग के माध्यम से पंचायती राज संस्थाओं का निर्वाचन किया जाता है। नेक्स्ट है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुसार पंचायती राज संस्था का कार्यकाल कितने वर्ष रखा गया है? तो पंचायती राज संस्था का कार्यकाल पाँच वर्ष का रखा गया है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारत के पंचायती राज के प्रबल समर्थक थे, तो इसका राइट ऑप्शन होगा महात्मा गांधी। महात्मा गांधी के माध्यम से ही राज्य में पंचायती राज प्रबल हुआ है। पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं तथा दुर्बल वर्गों के अधिक प्रतिनिधित्व के समर्थक थे, तो कौन थे? इसका राइट ऑप्शन डी नंबर होगा, उपरोक्त सभी महात्मा गांधी भी थे। ठीक है, इसका ऑप्शन क्या होगा? पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के स्थान आरक्षित हैं। तो इस प्रकार से प्रबल समर्थक की हमने बात किया था, इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका?
डी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि राजीव गांधी थे, ठीक है। नेक्स्ट है, भारत में महिलाओं के लिए स्थान आरक्षित है, तो महिलाओं के लिए स्थान कहाँ पर आरक्षित है? तो वर्तमान समय पंचायती राज संस्थाओं में ही आरक्षित है। नेक्स्ट है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम की स्थिति को लागू किया गया था, इसका ऑप्शन ए नंबर होगा। 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को लागू किया गया था तिहत्तरवें संविधान संशोधन। भारत में पंचायती राज अधिनियम बना था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को। एक दिन बाद बन गया था, जब लागू हुआ था उसके बाद क्या होता है, लागू अधिनियम पारित हो गया 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को। पंचायत के चुनाव कराने हेतु निर्णय किनके द्वारा लिया जाता है? तो इसका ऑप्शन आपका बी नंबर होगा, यानी राज्य सरकार के द्वारा ही निर्णय लिया जाता है कि पंचायत का चुनाव कराया जाए। भारत में पंचायती राज का प्रारंभ कब किया गया? तो सभी लोग जानते होंगे उन्नीस सौ उनसठ में किया गया, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। पंचायती राज प्रथम प्रवर्तित किया गया था, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा राजस्थान के नागौर जिले में उन्नीस सौ उनसठ में किया गया था, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। कई बार ये रिपीट क्वेश्चन है, सभी रिपीट क्वेश्चन है। भारत में सबसे पहले राजस्थान में पंचायती राज की स्थापना उन्नीस सौ उनसठ में हुआ था, इस, इसका राइट आंसर सी नंबर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थानीय ग्रामीण शासन कानून के रूप में पंचायती राज प्रणाली सर्वप्रथम अपनाया गया था, तो इसका राइट ऑप्शन होगा राजस्थान और आंध्र प्रदेश में अपनाया गया था, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारत में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम राजस्थान और आंध्र प्रदेश में प्रारंभ किया गया था, इसका राइट ऑप्शन डी नंबर होगा, यानी राजस्थान और आंध्र प्रदेश में आरंभ किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को भारत के पंचायती राज का शुभारंभ निम्नलिखित में से कहाँ किया गया था? ऑप्शन ए नंबर होगा, राजस्थान के नागौर जिले में किया गया था। सभी टॉप क्वेश्चन है और इसी से मिला जुला जुलाकर और पैटर्न को थोड़ा बदलकर पूछा जाता है, तो आप इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे। देश के ग्रामीण क्षेत्र के सामाजिक और सांस्कृतिक उत्थान के लिए सामुदायिक विकास कार्यक्रम का प्रारंभ किया गया था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को सामुदायिक विकास कार्यक्रम जो है शुरू किया गया था। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को। नेक्स्ट है, सामुदायिक विकास कार्यक्रम का सार था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सामुदायिक विकास कार्यक्रम का सार क्या था? सी नंबर, यानी कि लोक भागीदारी को सुनिश्चित करना, यानी कि सत्ता का विकेंद्रीकरण करना, इस प्रकार की चीज़ें थी, तो इसका महत्वपूर्ण चीज़ें होंगा, इसका राइट आंसर सी नंबर होगा। नेक्स्ट है, भारत सरकार द्वारा सामुदायिक विकास योजना की शुरुआत 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को किया गया था, तो ऑप्शन इसका सी होगा। नेक्स्ट है, सामुदायिक विकास कार्यक्रम की असफलता का कारण क्या था? तो सामुदायिक विकास के कार्यक्रम की असफलता का कारण क्या था? इसका राइट आंसर हो जाएगा अशिक्षा, इसका राइट ऑप्शन डी नंबर होगा। अशिक्षा के कारण सामुदायिक विकास कार्यक्रम का जो कार्यक्रम था वह सफल नहीं हो पाया। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का सुझाव दिया गया, तो इसका ऑप्शन आपका राइट आंसर सी नंबर होगा। बलवंत राय मेहता समिति, सॉरी इसका राइट आंसर डी नंबर होगा।
बलवंत राय मेहता समिति द्वारा लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का सुझाव दिया गया था। Option C D right answer है कि लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का सुझाव किसका था? तो बलवंत राय मेहता समिति। भारत में पंचायती राज के त्रिस्तरीय व्यवस्था का अनुमोदन किस समिति द्वारा किया गया था? इसका राइट आंसर भी बलवंत राय मेहता समिति होगा। बलवंत राय मेहता समिति द्वारा भारत में पंचायती राज संस्थाओं का तीसरा जो त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का अनुमोदन किया था। जिस समिति में लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण और पंचायती राज की सिफारिश की उसकी सभापति कौन था? तो इसका ऑप्शन आपका हो जाएगा सी नंबर, यानी कि बलवंत राय मेहता जी थे। इसका राइट आंसर सी नंबर होगा। नेक्स्ट है, पंचायती राज से संबंधित निम्नलिखित कथनों का कौन सा सही नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, यानी तिहत्तरवां संशोधन पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे से प्रभावी हुआ, तो ये गलत बात है। बाकी सब सही है। पंचायत व्यवस्था भारतीय ग्रामीण जीवन का एक अंग है। यह एक त्रिस्तरीय जैविक रूप से जुड़ी संरचना है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जी इसके महत्व को बढ़ाता है। बलवंत राय मेहता समिति प्रतिवेदन में पंचायती राज संस्थाओं को कितने स्तर तक करने का सुझाव दिया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी नंबर, यानी कि तीन। तीन स्तर पर उन्होंने इसको बढ़ाने का काम किया था। नेक्स्ट है, बलवंत राय मेहता समिति ने किसको अधिक शक्तिशाली बनाने का सुझाव दिया है? तो इसका ऑप्शन आपका होगा पंचायत समिति को। पंचायत समिति को सबसे अधिक शक्तिशाली बनाने का सुझाव दिया गया है। नेक्स्ट है, पंचायती राज व्यवस्था में स्थानीय स्वशासन की व्यवस्था कैसी होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंचायती राज व्यवस्था में ग्राम, ब्लॉक और जिला स्तर पर तीन स्तरीय संरचना पाया जाता है। तो इसका राइट आंसर बी नंबर होगा। पंचायती राज व्यवस्था में स्थानीय स्वशासन की व्यवस्था जो होती है वह ग्राम, ब्लॉक और जिला स्तर पर तीन स्तरीय होता है। नेक्स्ट है, बलवंत राय समिति प्रतिवेदन के अनुसार महत्वपूर्ण संस्था है, तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी नंबर, यानी कि पंचायत समिति। पंचायत समिति इसका राइट आंसर होगा। बलवंत राय समिति प्रतिवेदन के अनुसार महत्वपूर्ण संस्था है पंचायत समिति। नेक्स्ट हम बात करते हैं निम्नलिखित में से कौन पंचायती राज संस्था नहीं है, तो इसका राइट आंसर डी नंबर होगा, नगर परिषद। ठीक है, नगर परिषद क्या है? पंचायती राज संस्था नहीं है, इसका डी नंबर राइट आंसर होगा। इसी प्रकार के महत्वपूर्ण वीडियो के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। हमारे टेलीग्राम ग्रुप Mk KNOWLEDGE को भी सब्सक्राइब करेंगे, जहां पर करंट अफेयर से संबंधित तमाम सूचनाएं और PDF भी आपको दिए जाते हैं। तो प्लीज़ हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी सब्सक्राइब करेंगे। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।